हेलो नमस्कार दोस्तों, welcome back my YouTube channel law with RONIT. दोस्तों आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। दोस्तों आज एक नए वीडियो और एक नए अपडेट के साथ आ रहे हैं जो कि UP PCS-J main examination से रिलेटेड ये वीडियो होगा। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बता देना चाहता हूं जो UP PCS-J main examination हुआ था 2018 का, उसके PREVIOUS YEAR PAPER को हम डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ UP PCS-J जो मेन एग्जामिनेशन हुआ था 2016 में, उसके मेन पेपर को यहाँ पे हम एनालिसिस करेंगे। दोस्तों ये जो पेपर आज हम आप लोगों के सामने लेकर के आ रहे हैं ये लैंग्वेज का पेपर होगा। इसमें ENGLISH के लैंग्वेज के पेपर को हम देखेंगे और साथ साथ हिंदी का जो सिलेबस उस समय 2018 में और 2016 में जो आता था, इन दोनों को यहाँ पे एनालिसिस करेंगे और देखेंगे कि 2018 में कौन सा ENGLISH का क्वेश्चन आया था और फिर 2016 में कौन सा क्वेश्चन आया था, किस पे एस्से लिखने के लिए ENGLISH में आया था, किस चीज़ को ट्रांसलेशन करने के लिए हिंदी टू ENGLISH आया था, इन सारी चीज़ों को हम यहाँ पे एनालिसिस करने वाले हैं। दोस्तों काफ़ी लोगों का कमेंट आ रहा था कि ENGLISH के लिए कुछ कराया जाए, कुछ लैंग्वेज के लिए कराया जाए, तो दोस्तों आप लोगों के कमेंट को ध्यान में रखते हुए मैं इस चीज़ को लेकर के आज आप लोगों के लिए लेकर के आ रहा हूं, जिसमें मैं 2018 और 2016 को एक साथ लेकर के आया हूं। दोस्तों देखिए ये PREVIOUS YEAR PAPER है और PREVIOUS YEAR PAPER में कौन-कौन सा क्वेश्चन बना था, कैसे बना था, हम इसके बारे में हम यहाँ पे आपको डिटेल एनालिसिस करेंगे। सबसे तो पहले मैं आपको यहाँ पे बता देना चाहता हूँ जो कि ENGLISH लैंग्वेज का आप पेपर देने जाएंगे जो PCS-J main examination का होता है, तो इसके लिए समय जो दिया जाता है वो पूरे 3 घंटे का समय दिया जाता है। जैसे बाकी पेपरों के लिए आपको 3 घंटे का समय दिया जाता है, उसी तरह यहाँ पे लैंग्वेज का पेपर, ये हिंदी का और ENGLISH का, ये जब नया जो UP PCS-J का जो फॉर्म आया है 2023 का, उसके लिए बाइफर्केशन किया गया कि 100 नंबर का हिंदी आएगा और 100 नंबर का ENGLISH आएगा। लेकिन ये 2018 का पेपर है, इसमें किसी भी प्रकार का कोई भी बाइफर्केशन नहीं किया गया था कि कितने नंबर का हिंदी आएगा और कितने नंबर का ENGLISH आएगा। पहली बात तो आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि ये 2018 का पेपर है और इसमें यहाँ पे 3 घंटा दिया गया, जो कि मैक्सिमम मार्क्स इससे आपको कितना है, मैक्सिमम मार्क्स इसमें 200 मैक्सिमम मार्क्स दिया गया है। अब देखिए यहाँ पे हमको क्या दिया है, स्पेसिफिक इंस्ट्रक्शंस जो दिया है उस इंस्ट्रक्शंस को हम देखते हैं। ऑल क्वेश्चंस आर कंपलसरी, जितने भी इसमें क्वेश्चन दिए हैं सभी के सभी कंपलसरी हैं। मार्क आर अलॉटेड अगेंस्ट, और उन सभी के सामने क्या किया गया, मार्क्स को भी अलॉट किया गया, मीन्स कि मार्क्स को भी उनके सामने आपको दर्शाया गया है, दिखा दिया गया है, जिससे कि आप उसी लेवल में उसी अंडरस्टैंडिंग के साथ क्या करेंगे, जब आप अपने आंसर को फ्रेम करेंगे तो उसी मार्क, उसी जो वर्ड दिया है उसी वर्ड लिमिट में और जो नंबर दिया है उसी नंबर के अकॉर्डिंग आप अपने आंसर को फ्रेम करेंगे। ऐसा नहीं कि आपको एक क्वेश्चन दे दिया गया आप 1000 वर्ड लिख दीजिए, नहीं, इसके साथ साथ क्या दिया जाता है, इसके साथ साथ वर्ड लिमिट भी दिया जाता है। अब देखिए each question word limit in question, question में क्या रहता है, एक वर्ड लिमिट भी रहता है। Whenever where wherever specified, जहाँ पे स्पेसिफाइड किया गया है, should be adhere to, means कि उसके सामने वो स्पेसिफाइड करके आपको दे दिया गया है कि हाँ कितने वर्ड लिमिट्स में आपको क्या करना है, अपने आंसर को फ्रेम करना है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे फर्स्ट जो बात कर रहा है, write an essay in English, English में आपको एक एसे लिखना है on any one of the following topic. यहाँ पे साथियों तीन टॉपिक दिया है, ए बी सी, तीन टॉपिक दिया है। इन तीनों टॉपिक में से किसी एक टॉपिक पे कितना अबाउट 500 वर्ड्स में आपको क्या लिखना है, एक एसे लिखना है। और ये एसे कितने मार्क्स का होगा साथियों, तो ये 500 वर्ड में लिखना है। और ये कितने नंबर का होगा, ये 60 नंबर का होगा। देख लीजिए साफ साफ यहाँ पे नंबर मार्क असाइन किया गया है कि हाँ अगर आप एक एसे लिखते हैं, इससे कौन कौन सा टॉपिक दिया है, तो देखिए 2018 में कौन कौन सा टॉपिक दिया था, रैंडमली इनसे ऐसा ही टॉपिक दिया जाता है। पहला टॉपिक है corruption in public life, second जो है साइंस एंड रिलीजन के बारे में है, और तीसरा जो है इनके पास वायलेंस अगेंस्ट वुमेन। तो आप उम्मीद करता हूं कि ये तीनों टॉपिक आपको समझ में आ गया होगा। इन्हीं तीनों टॉपिक पे आपको एक एस्से लिखने के लिए दिया गया था 2018 के पेपर में। और मैं समझता हूं कि अगर कोई लॉ का स्टूडेंट है तो करप्शन इन पब्लिक लाइफ को वो नहीं लिखना चाहेगा, साइंस एंड रिलीजन्स के बारे में नहीं लिखना चाहेगा, वो वायलेशन अगेंस्ट वुमेन के लिए एक एस्से लिख सकता है। क्योंकि इसमें जब हम एस्से लिखेंगे, वायलेंस अगेंस्ट वुमेन के लिए एस्से लिखेंगे, तो हमारे पास तमाम एक्ट हैं, तमाम कानून हैं, उन कानून से मैं रिलेट करके, कोरिलेट करके अपने एस्से को एक बेहतर एस्से लिख सकता हूँ जो कि 500 वर्ड में हो सकता है। दोस्तों इस समय जो माइनर नाइन माइनर एक्ट को इंक्लूड किया गया है, ये सारे के सारे माइनर एक्ट्स को हम क्या कर सकते हैं, इस एस्से में अपने इंक्लूड कर सकते हैं। जैसे डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट होता है, क्रुएलिटी होता है, जो डाउरी डेथ होता है, इन सभी चीज़ों को हम क्या कर सकते हैं, ये वायलेंस अगेंस्ट वुमेन वाले एस्से में अपना लिख सकते हैं। अगर मैं 2018 का पेपर दिया होता, अगर ये एस्से आया होता तो मैं यही एस्से लिखता सी वाला, क्योंकि ये हमारे टॉपिक से, हमारे लॉ से रिलेटेड है। अगर हम करप्शन इन पब्लिक लाइफ के बारे में लिखते हैं तो थोड़ा सा हमें ये लिखने के लिए थोड़ा सा दिक्कत महसूस करना पड़ेगा, हम लॉ को अच्छे से समझा नहीं पाएंगे, हम लॉ के बारे में, लॉ के प्रोविजंस को इसमें नहीं लिख पाएंगे। और अगर हम साइंस एंड रिलीजन्स की बात करते हैं तो इसमें भी हम लॉ के टॉपिक्स को ज़्यादा नहीं घुसा पाएंगे। लेकिन जहां यहाँ टॉपिक सी वाले की बात आ रही है, वायलेंस अगेंस्ट वुमेन की, तो इसमें हम आईपीसी के और इंडियन एविडेंस एक्ट के सेक्शंस को भर भर के लिखेंगे। और जो माइनर एक्ट इस बार शामिल किया गया है, अगर पहले से जाहिर सी बात है जब कोई PCS-J का प्रिपरेशन कर रहा है तो वो सारे एक्ट को कहीं ना कहीं पढ़ा रहता है, उस एक्ट के बारे में थोड़ा ना थोड़ा कहीं ना कहीं सुना होता है, तो इन सभी एक्टों के बारे में मैं यही लिखता। तो ये देख लीजिए आपके पास एक इसी तरह से आपके पास टॉपिक दिया जाएगा और इसी तरह के टॉपिक से आपको एक एसे लिखना है जो कि 60 नंबर का होगा। पहला क्वेश्चन आपने देख लिया। सेकंड क्वेश्चन की हम बात करते हैं। सेकंड क्वेश्चन में क्या कह रहा है, make a pracy of the following passage. ये जो पैसेज दिया है साथियों, पूरा नीचे तक पैसेज दिया है, इसमें हमको क्या बनाना है, एक प्रेसी बनाना है। मेक अ Of the following passage in your own word. कैसे बनाना है आपको, खुद अपने वर्ड में बनाना है। In about one third of its length and suggest a suitable title to it. Means कि एक सूटेबल टाइटल दे करके अपने ऑन वर्ड में इसको पहले पढ़ना है कि इसमें क्या-क्या बातें लिखी हैं, उन सभी बातों को आप एज यूजुअल रीड कर लेंगे। और रीड करने के बाद क्या करेंगे, आप इसके लिए एक शॉर्ट टाइटल बनाएंगे, मीन्स कि जो हेडिंग होता है एक टाइटल बनाएंगे, और उस जो टाइटल आप बनाएंगे इस सभी चीज़ों को पढ़ने के बाद वन थर्ड में मीन्स कि एक तिहाई पार्ट इसमें से निकाल करके आप क्या करेंगे, उसमें अपने बात को यहाँ पे मेंशन करेंगे। वही बात कहा जाता है, उसी को प्रेसी कहा जाता है। मीन्स कि एक वर्ड लिमिट दे दिया गया है इनके द्वारा। पहले तो एक पैराग्राफ दे दिया गया है कि आप पैराग्राफ को क्या करिए, पूरा धूमधाम से पढ़िए कि पैराग्राफ में क्या लिखा है। पैराग्राफ को आपने देख लिया, पैराग्राफ को आपने पढ़ लिया, अब आपको उसमें से क्या समझ में आ रहा है। अब सोचने वाली बात है कि अगर आपने पैराग्राफ पढ़ लिया तो कुछ ना कुछ तो आपको समझ में आ रहा होगा कि हाँ वो पैराग्राफ क्या कह रहा है। उस पैराग्राफ को आप पढ़ लिए, समझ लिए, उसके बाद से अब उसमें से क्या हेडिंग आप बनाएंगे। जो ये हेडिंग की बात कर रहे हैं, जो एग्जामिनर में हमसे को क्वेश्चन दिया गया, इसके लिए हमें एक हेडिंग बनाने के लिए कहा जा रहा है कि एक उसमें हम हेडिंग बनाएंगे और उस हेडिंग को बनाने के बाद हम क्या करेंगे, अपने आंसर को वन थर्ड में, इसी में से वन थर्ड में हम क्या करेंगे, अपने आंसर को फ्रेम करेंगे। देखिए यहाँ पे किस प्रकार से आपके लिए एक प्रेसी दिया गया। प्रेसी देखिए क्या दिया गया 2018 के पेपर में किस प्रकार का प्रेसी दिया गया था। प्रेसी में क्या कहा जा रहा है, conversation, conversation is a fine art. Conversation जो होता है, जो बातचीत होता है, एक प्रकार की फाइन आर्ट होता है, ये एक कला होता है। It is the art of exchanging thoughts. यह एक कला होता है किस चीज़ का करने का, अपने थॉट्स को, अपने विचारों को एक से दूसरे को प्रदान किया जा सकता है। जैसे मैं क्या कर रहा हूँ, मैं अपने विचार को प्रदान ही तो कर रहा हूँ, मैं एक्सचेंज ही तो कर रहा हूँ अपने थॉट्स को। मैं, मैं कुछ बोल रहा हूँ तो ये मेरा थॉट है, ये आपके पास जा रहा है, तो ये क्या हो रहा है, ये एक्सचेंजिंग ऑफ थॉट्स हो रहा है। इट इज़ एन आर्ट. ये एक क्या होता है, जो बोलने की होती है, ये एक कला होती है, इसको आर्ट कहा जाता है। Which ever the least gift of of us can learn. ये हमारे पास एक गिफ्ट होता है, एक तोहफा होता है जो कि हमें मिला है कहाँ से, ये गॉड गिफ्टेड होता है। इससे हम लोग क्या करते हैं, इससे हम लोग सीखते हैं, लर्न करते हैं। Not everybody can paint और प्ले म्यूजिक। सभी के बस की बात नहीं है कि कोई कुछ ड्रा कर सकता है, कोई कुछ पेंट कर सकता है, चाहे कोई कुछ म्यूजिक बजा सकता है, चाहे गा सकता है। But almost everyone can talk. लेकिन सभी के पास क्या है, जुबान है, और सभी लोग कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ बोल लेते हैं। ये कला सबके पास है। तो आपको देख करके ही ये जो पैराग्राफ दिया है, इस पैराग्राफ को इतना यहाँ से लेकर के यहाँ तक पढ़ करके ये बात समझ में आ गई कि हाँ ये पैराग्राफ किस चीज़ के बारे में बात कर रहा है। ये बात कर रहा है कि हमारे पास कन्वर्सेशन को, कि जो कन्वर्सेशन होता है, जो हम लोग बातचीत करते हैं, ये क्या होता है, एक प्रकार का कला होता है। और ये बातचीत करने के लिए तो सभी कर सकते हैं, लेकिन अगर यहीं पर देखा जाए कि हमको कोई आर्ट बनाना, हमको कोई ड्राइंग बनाना, तो ये सबकी बस की बात नहीं होती। लेकिन कन्वर्सेशन जो होता है एक मीडियम होता है अपने बात को दूसरे के तरह पहुंचाने का। तो इसी तरह ये पूरा पैराग्राफ दिया है, आप इस पैराग्राफ को पूरा रीड करेंगे कि हाँ पैराग्राफ में क्या दिया है। ये पूरे पैराग्राफ को आप जब रीड कर लेंगे तो आपके को एक मोटा-मोटा आइडिया मिल जाएगा। जब मोटा-मोटा आइडिया मिल जाएगा तो उसी आइडिया में से एक हेडिंग बनाइएगा आप, और हेडिंग बनाने के बाद आप क्या करेंगे, हेडिंग बनाने के बाद आप प्रेसी को वन थर्ड में, ये जो 200 वर्ड में लिखा है, देखिए कितने वर्ड में लिखा है, यहाँ पे दो सौ तिरानवे वर्ड में लिखा है। यहाँ पे ये जो पूरी बातें लिखी गई है दो सौ तिरानवे वर्ड में लिखा गया है। अब दो सौ तिरानवे का वन बाई थर्ड आप कर दीजिए। अब जितना वर्ड बन रहा है उसी उतने ही वर्ड में आपको क्या करना है, अपने प्रेसी को लिखना है। यही इसका कॉन्सेप्ट होता है, इसी तरह आपको प्रेसी लिखना होता है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ ये जो प्रेसी वाला कॉन्सेप्ट है ये समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे रहा सवाल इसके मार्क्स का, कि इसके लिए कितना मार्क्स असाइन किया गया। इसके लिए अंठावन और प्लस दो मीन्स कि इसके लिए भी कितना मार्क्स दिया जाएगा, साठ नंबर आपको यहाँ पे दिया जाएगा। अगर आप इंग्लिश में अच्छा कर जाते हैं, अगर कोई मान लीजिए कि आपका PCS-J main examination का कोई भी कोई पेपर फर्स्ट हो गया, चाहे पेपर सेकंड हो गया, चाहे पेपर थर्ड हो गया, कोई भी पेपर में से अगर किसी में कम नंबर पा रहा है, अगर ये साठ नंबर का ये क्वेश्चन था फर्स्ट वाला साठ नंबर का ये, अगर इन दोनों में से मिला करके आप सौ नंबर भी गेन कर लेते हैं, अगर आप इंग्लिश में सौ नंबर के अगर नब्बे नंबर भी आप गेन कर लेते हैं, तो मान के चलिए कि आप कहीं ना कहीं जो जिसमें आप गलती किए होंगे अपने फर्स्ट पेपर में, सेकंड पेपर में या थर्ड पेपर में, तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ से आप कवर कर सकते हैं। ये आसान चीज़ होता है, यहाँ से नंबर गेन किया जा सकता है। अब ये टॉपिक दिया इससे का वायलेंस अगेंस्ट वुमेन, तो इस पर तो आप खूब धूमधाम से लिख सकते हैं ना, इस पर लिखने में क्या दिक्कत है। प्रेसी का है, प्रेसी को आप एक बार पढ़िए, दो बार पढ़िए, तीन बार पढ़िए। यहाँ पे आपके पास टाइम भी तो बहुत ज़्यादा है, पूरा दो घंटे का तीन घंटे का यहाँ पे आपके पास टाइम दिया गया है। देखिए यहाँ पे टाइम की बात कर रहे हैं, यहाँ पे तीन घंटे का पूरा आपको अप्रोप्रिएट टाइम दिया गया। आप तीन घंटे में पढ़िए और अस्सी क्या कहते हैं उसका वन थर्ड पार्ट में आप उसको लिखना है। अब देखिए उसके बाद से आ जाता है जो थर्ड क्वेश्चन इनके पास है, यहाँ पे देता है translation of following passages into English. ये जो पैसेज दिया है इस पैसेज को आपको पढ़ना है और पढ़ने के बाद क्या करना है, ये चालीस नंबर का है, ये इस पर चालीस नंबर मिलेगा अगर आपने क्या कर दिया, ये हिंदी वाले पैसेज को अगर आप पढ़ करके इंग्लिश में ट्रांसलेट कर दिया। अब देखिए क्या लिखा है, किस तरह से पैसेज आता है, कौन-कौन सा पैसेज आता है, बहुत आसान पैसेज आता है, नॉर्मल पैसेज आता है, जो इंटर लेवल के ही पैसेज और यहाँ पे इससे पूछे जाते हैं। बहुत हाई लेवल के इंटर, जो इंटर में आप जैसे ही क्या कहते हैं इंटर का आपने EXAMINATION दिया होगा, उसमें आपको लेटर लिखने के लिए आता था, पैसेज लिखने के लिए आता था, और साथ ही साथ क्या करने के लिए आता था, एस्से लिखने के लिए आता था। सेम वैसे ही उसी तर्ज पे ये लिखने के आपको देता है। देखिए क्या लिखा है, प्राचीन काल में विक्रमादित्य नाम का एक राजा इस देश में राज्य करता था। वह बड़ा न्यायी राजा था, आज भी लोग उसे न्याय की प्रशंसा करते हैं। कुछ दिन, एक दिन कुछ लड़के एक गांव के निकट जंगल में खेल रहे थे। वहां उन्होंने एक मिट्टी का ढेर देखा।
देखा जो एक पत्थर से ढका हुआ था। उनमें से एक लड़का उस पत्थर पर बैठ गया। उसमें से अपने साथियों को बुलाकर कहा, मित्रों आज मैं राजा विक्रमादित्य हो गया हूँ, तुम लोग अपने मुकदमे मेरे पास ले आओ, मैं न्याय करूँगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं इस प्रकार से आ रहा है आपके पास ट्रांसलेशन करने के लिए, ये सारी चीज़ें आ रही है। अब इसको आप अपने किस लैंग्वेज में किस तरह से कौन कौन सा सूटेबल, कौन कौन सा अप्रोप्रिएट आप ग्रामर का इस्तेमाल कर रहे हैं कि आपको ये हिंदी में दिया, आप इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे। तो ये सारी बातों को यहाँ पे मैंने बता दिया। अब जो दोस्तों आपके पास नेक्स्ट जो फोर्थ क्वेश्चन आता है, और ये क्वेश्चन लास्ट क्वेश्चन है इसका, Translation the following passage into Hindi. अब यहाँ पे क्या आता है, अब यहाँ पे 40 नंबर का ये आ रहा है। 40 नंबर में ये कह रहा है कि आप क्या करिए, यहाँ पे पैसेज दिया है, इंग्लिश में दिया है। अब इस पैसेज को आप पढ़ करके क्या करें, हिंदी में ट्रांसलेट करें। पहले ये 2018 तक ये सीन चला था, लेकिन अब जब हमारा जो नोटिफिकेशन आया है इसमें क्या हो गया, 100 नंबर का हिंदी अलग से हो गया और 100 नंबर का इंग्लिश हो गया है। हमारा जो टोटल पेपर होता है वो 200 नंबर का होता है, 200 नंबर को बाइफर्केट कर दिया गया, 100 नंबर हिंदी का कर दिया गया और 100 नंबर ही इंग्लिश का कर दिया गया है। तो देखिए ये 2018 का है, इसलिए इसमें इस तरह से दिया हुआ है। तब ट्रांसलेट, अब ट्रांसलेट करना है। Even during the brief span of our life when we have seen this two forces at, at play in India and the world at large, uh, large the forces to constructive and creative effort and the forces of destructions which will triumph in the end. Means कि इस तरह से आपको एक क्या दिया है, एक पैसेज दिया है, किस लैंग्वेज में दिया है, ये इंग्लिश लैंग्वेज में दिया है। और इस पैसेज को आपको पढ़ के क्या करना है साथियों, इस पैसेज को पढ़ करके आपको हिंदी में ट्रांसलेट करना है। जो भी बातें यहाँ पे होगी सब हिंदी में आपको लिखना है कि क्या क्या ये बातें कर रहा है। ये इस पर चालीस नंबर आपको दिया जाएगा। तो आप देख सकते हैं चालीस चालीस अस्सी नंबर का ये हो गया हिंदी टू इंग्लिश ट्रांसलेट करने के लिए चालीस नंबर, चालीस number Hindi to English to Hindi translate करने के लिए अस्सी नंबर यहाँ पे हो गया, और एक सौ बीस नंबर मीन्स की साठ नंबर आपको यहाँ पे मिल रहा है और साठ नंबर यहाँ पे एक सौ बीस नंबर मीन्स कि एक सौ बीस नंबर ऊपर हो गया और अस्सी नंबर नीचे हो गया, मीन्स टोटल मिला के दो सौ नंबर का आपका पेपर ये हो गया। और ये इत-, ऐसे ही पेपर में आता है, बाकी कुछ इसमें तीर मारने वाला नहीं है। तो बस यहाँ पे मैं आपको टॉपिक दिखाना चाहता था, साथ साथ मैं प्रेसी का मैं दिखाना चाहता था कि किस स्टैंडर्ड का, किस लेवल का यहाँ पे प्रेसी आपसे पूछा जाता है, और उसके बाद से जो आप ट्रांसलेशन करते हैं वो ट्रांसलेशन हिंदी का किस लेवल का आता है, कौन सा ट्रांसलेशन करने के लिए देता है पैसेज की, मीन्स कि उसी ट्रांस आप उसको ट्रांसलेट करें। तो आप डेली बेसिस पे भी अगर छोटे-छोटे चीज़ों को भी अगर आप ट्रांसलेट करना स्टार्ट कर देंगे बाय द टाइमिंग, अपने पढ़ाई को ध्यान में रखते हुए छोड़ थोड़ा थोड़ा बस आप ट्रांसलेट करना स्टार्ट कर देंगे हिंदी टू इंग्लिश और Hindi to Hindi to English, तो आप मान के चलिए कि आप कहीं ना कहीं अच्छा कर जाएंगे। अब साथियों इसी को ध्यान में देखते हुए अब हम लैंग्वेज का पेपर देखते हैं 2016 का। 2016 के पेपर में साथियों क्या कहा था, देखिए इसमें भी कितना समय दिया गया था, तो इसमें भी तीन घंटे का समय दिया गया था और इसमें जो टोटल मार्क्स होता था दो सौ मार्क्स का ये पेपर होता है। अब स्पेसिफिक इंस्ट्रक्शंस क्या दिया है, all questions are compulsory, marks are allotted against each question, word limit in question where specific should be added to. Means कि जो बात पहले कहा गया है कि सबके सामने मार्क्स दिया जाएगा और साथ साथ क्या दिया जाएगा, एक टॉपिक दिया जाएगा, उसी के बारे में हमको लिखना है।
अब देखिए जो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आ रहा है, write an essay in English on any one of the following topics not exceeding word 500। Means कि 500 वर्ड से ज़्यादा में हमको क्या करना है, एक एसे नहीं लिखना है, हमको एक एसे लिखना है, 500 वर्ड में ही उस एसे को हमको क्या करना है, पूरा करना है। और इसके लिए नंबर हमको कितना दिया जाएगा, 60 नंबर दिया जाएगा। अब देख लीजिए टॉपिक क्या क्या दिया है, terrorist activity in the world. देखिए पहला जो 2018 का मैंने देखा था तो उसमें करप्शन इन पब्लिक लाइफ को दिया था, और यहाँ पे क्या दिया है, terrorism activity in the world. तो मान के चलिए कि जो टेररिज्म से रिलेटेड और क्या कहते हैं जो करप्शन होता है, इससे रिलेटेड एक टॉपिक को आप तैयार कर लीजिएगा, क्योंकि 2016 में भी इसी टाइप का क्वेश्चन पूछा है, 2018 में भी इसी टाइप का क्वेश्चन पूछा है, एक टेररिस्ट से पूछा है और एक करप्शन से पूछा है। तो terrorist activity in the world second में दिया rising standard in the education field. तो यहाँ पे दिया है rising standard in the education field के बारे में बात कर रहा है, और जो 2018 में हम लोगों ने पढ़ा था साइंस एंड रिलीजन्स के बारे में पढ़ा था, और जो हम लोगों को तीसरा पढ़ा था वो वायलेंस अगेंस्ट वुमेन्स के बारे में वहाँ पे पढ़ा था, ये टॉपिक दिया था। और यहाँ पे जो तीसरा टॉपिक दिया है science in the service of man के बारे में बात कर रहा है। तो दोस्तों अगर हमको अगर 2016 का मैं पेपर देता, अगर मुझसे कोई पूछता कि आप कौन सा इसमें से टॉपिक, किस टॉपिक पे ऐसे लिखना पसंद करेंगे, तो दोस्तों मैं बी वाले टॉपिक पे ऐसे लिखना पसंद करूँगा, rising standard in the education field के बारे में बात करेंगे, क्योंकि जो इस समय का जो नई शिक्षा नीति लागू हो रही है, ये तो 2016 का पेपर, तो 2016 में नई शिक्षा नीति की बात नहीं की जा रही है, लेकिन अगर इस समय अगर इस टाइप का एसे आ रहा है, अगर rising standard in the educational field के बारे में बात करेंगे तो हम जितने भी संविधान संशोधन हुए हैं उन सभी संविधान संशोधन को मैं यहाँ पे दूंगा कि 6 से 14 वर्ष के बच्चों को अनिवार्य शिक्षा देना चाहिए, और उसके बाद से जो, जो छोटे बच्चे हैं उनको भी शिक्षा देना उनके माता-पिता का कर्तव्य होता है। साथ-साथ मैं एमसी मेहता साहब के केस को भी कोट करना पसंद करूंगा। उसके बाद से जितने केस लॉ आए हैं उन सभी केस लॉ को मैं यहाँ पे क्या करूंगा, उन्नी कृष्णन का केस लॉ आ गया, मीन आर्टिकल कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का आर्टिकल नंबर 16 आ गया, इन सबको मैं क्या करता यहाँ पे कोट करता और एक अच्छा अपना क्या करता इससे तैयार करता, और उसी बेस पे हमको 60 में से मैं कोशिश करता मुझे 45 से 50 नंबर हमको क्या हो जाता है, गेन हो जाता है। तो ये इस टाइप का आप चूज़ करिएगा जिससे कि आपका लॉ को रिलेट हो, क्योंकि लॉ हम रेगुलर पढ़ रहे हैं और लॉ ही हमारा जो है मेन सब्जेक्ट है। अगर हम लॉ के साथ किसी भी चीज़ को, टॉपिक को अगर मैच करके लिखेंगे, अगर पढ़ करके लिखेंगे, तो वो टॉपिक और भी उसमें हम अच्छे अच्छे वर्ड को डाल सकते हैं, जिससे कि एग्जामिनेशन में हमको क्या होगा, अच्छे से अच्छे मार्क्स हम गेन कर सकते हैं। अब ये फर्स्ट क्वेश्चन आपने देख लिया 2016 का। दोस्तों इसी तरह सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन में भी क्या बात कर रहा है, प्रेसी की बात कर रहा है। प्रेसी दे दिया, एक प्रेसी दे दिया, इसी प्रेसी को पढ़ना है और इसको कितने में लिखना है, 1/3 में लिखना है। इसके लिए नंबर कितना दे रहा है दोस्तों, जो नंबर आपको दे रहा है 58 नंबर तो आपको प्रेसी लिखने के लिए दे रहा है, और 2 नंबर उसके लिए दे रहा है कि जो आप हेडिंग बनाएंगे तो हेडिंग का अलग से 2 नंबर यहाँ पर दे रहा है, और यहाँ पे भी कितने नंबर का हो रहा है, 60 नंबर का ये होगा। अब देखिए यहाँ पे कह क्या रहा है, जो प्रेसी दिया है, we often talk of rising our country to great highest, great highest, but we have also an answer to the question as to what those height are Are and how they can be attained. One great higher some people might say is the economic prosperity of the people. Economic prosperity is not no doubt a high worth attending as poverty tend to degrade man and we have to see to it the every citizens of the country is able to earn enough to meet his family, his and his family daily needs. तो ये सभी चीज़ों के बारे में दे रहा है कि किस तरह से आपको एक प्रेसी दिया है, आपको इस प्रेसी को देखना है, 2 से 3 बार पढ़ना है और इसको पढ़ने के बाद जो आपको चीज़ें समझ में आ रही है, इसमें बात कर रहा है कि किस तरह से हमारा कंट्री क्या कर रहा है, धीरे-धीरे विकास कर रहा है, राइस की तरफ जा रहा है, मीन्स कि किस तरह, किस तरह से, किस किस तरीके से क्या कर रहा है, ये इकोनॉमिकल ग्रोथ हो रहा है, सोसाइटिकल ग्रोथ हो रहा है, इसमें किस प्रकार की प्रोस्पेरिटी आ रही है, सिटीजन कितना ग्रोथ कर रहे हैं, तो उन्हीं सभी चीज़ों के बारे में है। और अपने लैंग्वेज में इसमें क्या करना है, on words, on words in about one third of its length suggest suitable title. यहाँ पे अपने वर्ड में क्या करना है, एक प्रेसी को 1/3 में लिखना है। ये बातें आपको समझ में आ गई जो ये बात कर रहा है। फिर यहाँ पे नेक्स्ट हम जो देखते हैं, नेक्स्ट में क्या आ रहा है दोस्तों, वही चीज़ आ रहा है कि इंग-, हिंदी में दिया है और आपको क्या करना है, इंग्लिश में आपको ट्रांसलेट करना है। देखिए हिंदी में क्या दिया, स्वच्छता और स्वास्थ्य का संबंध काफ़ी निकट का है, जहाँ स्वच्छता होगी वहीं रोग फैलने की समस्या काफ़ी कम होगी। तो इसमें आप जब स्वच्छता के बारे में लिखेंगे तब तब आप गांधी जी को यहाँ पे कोट करेंगे कि गांधी जी भी स्वच्छता को क्या कर रहे थे, बड़ा ही वो, अ, ध्यान दे रहे थे। लेकिन ये क्या है, यहाँ पे कोट करने वाली बात नहीं है, यहाँ पे ये इससे नहीं है कि आप कोट करेंगे, यहाँ पे क्या है, ट्रांसलेशन है। तो ट्रांसलेशन जैसे कह रहा है उसी को हम क्या करेंगे, ट्रांसलेट कर देंगे। तो इस तरह से कह रहा है, इस तरह से आप क्या करेंगे, यहाँ पे ट्रांसलेट करते रहेंगे। फिर अब हम नीचे देखते हैं, तो अब नीचे क्या आ रहा है ये पूरा, अब यहाँ पे जो नीचे क्वेश्चन नंबर फोर्थ आ रहा है इसको ट्रांसलेट करना है कैसे, ये इंग्लिश में पैसेज दिया है, अब इसको कैसे करना है ट्रांसलेट, इसको हिंदी में ट्रांसलेट करना है। जैसे democracy is a system in which it is very difficult, is not impossible to wipe out crime. In order to remove crime you have to be strict and punish the criminal adequately, adequately, but in order to win elections you have to, to endear yourself to everybody and appears even, even torn Dick and Harry. Means कि इस तरह से आपको एक इंग्लिश में ट्रांसलेशन दिया, अब आपको क्या करना है, हिंदी में आपको इसको ट्रांसलेट करना है। तो साथियों जो दोनों मैंने पेपर लिया है लैंग्वेज का, 2018 का और 2016 का, इस पेपर को आप लोगों ने देख लिया किस तरह से, किस तरह से यहाँ पे कौन-कौन से टॉपिक पे आपको एस्से लिखने के लिए आता है, किस किस टॉपिक पे आपको प्रेसी, प्रेसी लिखने के लिए आता है। और साथ ही साथ आपने ये भी देख लिया कि इस बार क्या कर दिया, इस बार पेपर में चेंजेस कर दिया गया, 100 नंबर का अलग से हिंदी कर दिया गया और 100 नंबर का अलग से इंग्लिश कर दिया गया है।
तो आप खुद सोच सकते हैं कि हिंदी के लिए भी एस्से का टॉपिक दिया जाएगा, इंग्लिश के लिए भी एस्से का टॉपिक दिया जाएगा। तो आप इस समय जो मुद्दा चल रहा है इस मुद्दे को और जो आपके यहाँ नाइन माइनर एक्ट शामिल किए गए हैं, इन नाइन माइनर एक्ट को आप थोड़ा सा अच्छे से पढ़ लेंगे, क्योंकि महिलाओं से रिलेटेड एस्से में एस्से का एक टॉपिक दे दिया जाता है, क्योंकि महिलाओं से रिलेटेड जो मुद्दा चल रहा है वो ज्वलंतशील मुद्दा चल रहा है और इस प्रकार के मुद्दों को वहाँ पे डाला जाता है। और ख़ास करके अगर आप एस्से के टॉपिक को कहते हैं तो आप सबसे ज़्यादा अगर आपको देखना है तो साइंस के बारे में देख लीजिएगा, कि क्योंकि साइंस से रिलेटेड बार बार क्वेश्चन पूछ रहा है। उसके बाद से करप्शन से देख लीजिएगा कि करप्शन क्या होता है, कुछ नेशनल लेवल पे करप्शन की बात करते हैं, कुछ इंटरनेशनल लेवल पे करप्शन की बात करते हैं। तो दोस्तों इन्हीं सभी चीज़ों को देख लेंगे तो आपका इंग्लिश लैंग्वेज का पेपर जो होगा वो आसानी से कंप्लीट हो जाएगा। दोस्तों इस सेशन में हम इतना ही रखते हैं क्योंकि इस सेशन में कुछ ज़्यादा बताने को था नहीं। अब नेक्स्ट पेपर आपके सामने हम लेकर के आएंगे। फर्स्ट पेपर ऑलरेडी मैंने डिस्कस कर लिया आप लोगों के साथ, जो कि UP PCS-J main examination का। अब दोस्तों आप लोगों के लिए सेकंड पेपर हम बहुत ही जल्द डिस्कस करने वाले हैं और मैं बताऊंगा कि कौन कौन सा क्वेश्चन 2018 में आया था और 2016 में कौन कौन सा पेपर आया था। साथ ही साथ इसमें मैं पेपर नंबर थर्ड को भी आपके साथ डिस्कस करूंगा। और दोस्तों आप लोगों को ऑलरेडी पता है कि मैं UP PCS-J main का आंसर राइटिंग फ्रेमिंग स्टार्ट कर दिया हूँ। मैं बताता हूँ आपको किस किस तरह से आपको आंसर अपने एग्जामिनेशन में फ्रेम करना है। एज अ स्टूडेंट ही आपको आंसर फ्रेम करना है, एज अ प्रोफेसर आपको अपने आंसर को वहाँ पे नहीं फ्रेम करना है, क्योंकि आपके पास अप्रोप्रिएट टाइम तीन घंटे का ही है और उसमें आपको नंबर ऑफ क्वेश्चन ज़्यादा होते हैं। एक एक क्वेश्चन के चार चार पार्ट करके अब आ रहा है। अब ये नहीं कि एक क्वेश्चन आ गया बीस नंबर का आ गया, आप उसमें चार पेज पाँच पेज छः पेज जितना लिखना है आप लिखिए, नहीं, आपके पास चार क्वेश्चन आ रहा है और चार क्वेश्चन को आपको अलग अलग से दिमाग लगा करके क्या करना है उसमें लिखना है। तो आप इस तरह से प्रैक्टिस करते रहें जिससे कि आप बेहतर से बेहतर अपने मेन एग्जामिनेशन में कर सकते हैं। दोस्तों ये था आज का सेशन। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और बेल बटन दबाना तो बिल्कुल ना भूलिएगा, जिससे मैं कोई भी लेटेस्ट अपडेट लेकर के आ रहा हूँ UP PCS-J main examination के रिगार्डिंग तो आपको आसानी से मिल सके। Thank you.